सेवेंटी थ्री करेंगे और ये आपका चैप्टर नाइन है, जिसका नाम है आनुवांशिकता एवं जैव विकास। आपने पीछे मेंडल एक्सपेरिमेंट देखा पिछली वर्कशीट में। आज हम करेंगे आनुवांशिकता के बारे में ही है, लेकिन उसके दो अलग अलग लक्षणों को लेकर कैसे मोनोहाइब्रिड और बायहाइब्रिड क्रॉसिंग होगी उसके बारे में जानेंगे। तो मेंडल ने जो द्विसंकर क्रॉस या बाय हाइब्रिड क्रॉस मतलब एक अलग अलग विशेषकों के लक्षणों के जोड़े का एक क्रॉस के आधार पर अलग से सामान्यकरण के माध्यम से स्वतंत्र वर्गीकरण का कानून प्रस्तावित किया। उदाहरण के रूप में एक बीज का रंग और बीज का आकार लिया और इस नियम के अनुसार क्या देखा कि प्रत्येक लक्षण की जो प्रतिकृतियाँ हैं वो एक दूसरे से स्वतंत्र रूप से द्विशंकर क्रॉस में युग्मक निर्माण के दौरान वंशानुगत होती हैं, यानी स्वतंत्र रूप से वो स्थानांतरित हो जाती हैं। अगर हम यहाँ पे एक देखें कि क्या होता है जब मटर के पौधे में दो अलग अलग लक्षण की प्रतिक्रियाओं की स्वतंत्र वंशागति का होना का अध्ययन किया जाए तो क्या होगा। जैसे गोल बीज वाले लंबे पौधे और झुर्रीदार बीज वाले छोटे पौधे, तो पौधे की संतति कैसे दिखाई देगी? ये सभी लंबे होंगे, सारे बीज गोल होंगे, लंबाई गोलाई किस प्रकार प्रभावी लक्षण है। लेकिन क्या होता है कि जब फ़र्स्ट जनरेशन में सब परागण के कारण एफ टू संतति उत्पन्न की जाती है और इसी तरह यदि दो लक्षणों जैसे बीज के आकार गोल या झुर्रीदार या बीज का रंग पीला और हरा जैसे कि इसमें दिखा रखा है, अगर विचार किया जाए तो पहली जनरेशन में सारे के सारे बीज या सारे के सारे पौधे आर आर वाई वाई यानी जो भी अर्धसूत्री विभाजन के दौरान अंड और पराग उत्पादन के समय जीन के दो जोड़ी के स्वतंत्र संयोजन को समझने के लिए एक पैनेट वर्क का प्रभावी उपयोग किया गया। और जब गोल हरे बीजों वाले एक समयुग्मी पौधे को दूसरे रेख शुद्ध रेखा वाले झुर्रीदार पीले बीजों के साथ संकरित किया जाएगा तो उसमें जो एलील बनती हैं वो R R capital Y small Y का अलगाव माना जाता है और 50 परसेंट युग्मकों में जीन आर होता है और अन्य 50 में स्मॉल आर होता है। जब प्रत्येक युग्मक के अलावा जिसमें या तो आर है या स्मॉल आर है, जिसमें युग्मक वाई है या स्मॉल वाई है, होना चाहिए। यहाँ याद रखने की सबसे बड़ी बात यह है कि 50 परसेंट आर और 50 परसेंट स्मॉल आर का अलगाव 50 परसेंट वाई और 50 परसेंट स्मॉल वाई के अलगाव से स्वतंत्र है। इसलिए 50 परसेंट आर वाले युग्मकों में वाई और 50 परसेंट वाई वाले में आर होता है और इसी तरह आर वाले युग्मकों के लिए 50 परसेंट में वाई और अन्य 50 में वाई होता है। इस तरह चार जीनोटाइप बन जाते हैं और चार प्रकार के अंड होते हैं, R Y, R small Y, small R capital Y, small R small Y.
इसे प्रत्येक की जो आवृत्ति होती है वो पच्चीस परसेंट और कुल युग्मकों के एक बटा चार हिस्सा होती है। जब हम एक पेनेट वर्ग के दोनों पार्श्वों पर चार प्रकार के खंडों को रखते हैं तो एफ टू पौधों को जन्म देने वाली युग्मज की संरचना प्राप्त करना आसान हो जाता है। और इसमें जो फिनोटाइप अनुपात आता है वो आता है nine is to three is to three is to one, जो कि एक पेनेट वर्ग के आनुवंशिक क्रॉस में संतति के जितने भी संभावित जीनोटाइप की संभावना करते हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है। अब इसमें ये देखिए, इसके अंदर ये जो पैतृक है, पेरेंट है, capital R small, small Y small R capital Y, दो अलग-अलग इसमें ले लिए। इसके अंदर जो गोल पीले, ये गोल है और पीला, दो डोमिनेटिंग है इसमें फीचर्स। गोल है तो झुर्रीदार अप्रभावी लक्षण है, अगर पीला प्रभावी है तो ये हरे वाला है अप्रभावी है। तो इसमें जो युग्मक बनते हैं आर वाई बना इससे और इससे स्मॉल आर कैपिटल वाई बना। जब इनका निषेचन होता है तो पहली संतति में capital R small R capital Y small Y, और इसका जब सेल्फ पोलिनेशन कराया जाता है, सेम पौधे के साथ संकरण कराया जाता है, तो इसमें अलग-अलग संतति, अ, बन जाती हैं। जैसे आर वाई ये वाली इसके साथ अगर ये टूट जाती हैं अलग से तो चार तरह की इसके अंदर चार ऑप्शंस हो जाते हैं, जैसे आर आर और ये बन जाएगा वाई वाई। तो इसको जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो R capital Y R small Y small R small Y, इस तरह से चार ये अलग अलग तरह का पेनेंट बन जाता है एफ टू जनरेशन में, लेफ्ट और राइट में। और आपको जो फिनोटाइप मिलेंगे वो आपको nine is to three is to three is to one मिलेंगे। इसे आप प्रभावी अप्रभावी लक्षणों का निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से आपको ये अभ्यास के लिए क्वेश्चंस करने हैं ताकि आप उसको शीट को और अच्छे से समझ पाएँ। Now the time for the English medium students, and today's worksheet is worksheet 73 for the class 10th, and we are going to discuss about chapter 9 heredity and evolution, and we are going to study about law of independent assortment. Mendel proposed the law of independent assortment on the basis of generalization derived on the basis of dihybrid cross. Money means a crossing of pairs of traits of two different characters. For example, uh, the round and wrinkled seed as well green and yellow. So seed color and seed shape are the two different characters and they are, um, hybrided by the cross pairing of these traits. Now according to this law, what this law states, the traits of each character are inherited independently of each other during gamete formation in the dihybrid cross assorted independently. And what happens when the pea plant showing two different characters rather than just one are bred with each other? What do the progeny of the tall plant with the round seeds and the short plants with the wrinkled seed look like? They are all tall, have round seeds, or tallness and roundness are the dominant traits. But what happens when F1 progeny are used to generate F2 progeny by the self-pollination?
Then if two characters like seed shape, round and wrinkled and seed color yellow and green are considered, a Punnett square can be effectively used to understand the independent segregation of two pairs of genes during meiosis and the production of eggs and pollen in F1. That is capital R, small r, capital Y, small y plants means round and yellow, all the plants. And a pure line homozygous plant with round green seeds is crossed with another pure line wrinkled yellow seeds, and segregation of allele R R Y Y is considered. Then 50% of the gametes have the gene R and the 50 have small r. Now besides each gamete having either capital R or small r, it should have the allele capital Y and small y. The important thing to remember here is that segregation of the 50% capital R and 50% R is independent from the segregation of 50% small r and bearing gametes and have, has Y and other 50% has small y. So 50% of R bearing gametes have Y and the other 50% has small y. There are the four genotypes of the gametes of pollen and uh, four different types of the eggs are formed, and these type of the uh, gametes are these four, each with the frequency of 25% each of the total gametes produced, and we write in the four types of the eggs and the pollens on the two sides of the Punnett square. This is Punnett square, it is shown in the figure, in the in this side and this side. Then if you cross multiply, then you will get these type of the seeds. You cross multiply these, then you will get all these phenotypes in the ratio of 9 is to 3 is to 3 is to 1. This is the ratio of phenotypes that appear in the table. Now do the practice of these questions or possibility of genotypes of the different offspring in the genetic cross, and also do the practice of this question, these questions in your notebook. Keep watching Super Vigyan. Thank you so much.